बाल बाल बच गए अरे मुझे कुछ नहीं हुआ मेरे बाल इस विंटर में बाल बच गए अगर मैं हैक्स नहीं करती तो साधा बाल बाल हो गया क्या और इन हैक्स से आप अपने बालों को स्टालिश भी बना सकते हो अब विंटर तो है ही बालों की प्राव्लम का सीजन लेकिन इस पर कुछ ऐसा लाई हूना बालों की प्राव्लम भले ही अलग-अलगो लेकिन सॉलुशन एक ही रहेगा और ये एक सॉलुशन एमाजॉन पे भार ही रिस्काउंट पे मिल रहा है तो डिस्क्रिप्शन जरू चेक करना चलिए शुरू करते है अब जीने करलिंग करना नहीं आता तो नहीं आता चलो अपनी पानी की बॉटल से करल कर लो सप्राइज हो गए ना आगे देखो सबसे पहले बॉटल का उपरी हिस्सा खाट लिया अब सेंटर में आप मार्कर के हल्प से एक रेक्टेंगल शेप दे दीजे इससे शेप के अकॉर्डिंग काटके हमारा बॉटल करलर रेडी है अब अपने बालों को छोटा छोटा पार्टिशन कर दो और उस एक पार्टिशन को बॉटल के अंदर डालके अपने हैर ड्रायर को इस होल में इस तरीक से लगाएं एंड स्टार्ट आप देखिरो ना कितने अच्छे सा आपके बाल रोल हो रहे हैं तो हो गए ना आपके बाल रोल वो भी बिना है ड्रेसर के यह होम रेविडी या ना मुझे होम रेविडी मत बोला का नाम चेज़ कर मेरा तो होम रेविडी थी है और रहेगी अच्छा हो सब छोड़ मेरे ना बाल बहुत जड़ रहे हैं लेकिन सुन मास्क वास्क मत पते जो आइन लगाने वाली थन्मी थन्ड़ हैं अच्छा सुनगा यह ले एक्टे का ओयल और यह श्यंपू से लेविडी की है यह ते सांपू क्या नई है इसमें इसमें आला है फ्रम्राज है यह भी है मेतिराना है अरे तो बिल्कुल है अनियन है ये तो सबसे पहले डाला मता कैमफर है आरे है अरगन है हाँ ये भी है विटमेन ये तो नहीं होगा हाँ वो भी है रोजबेरी तो होई नहीं सकता अरे है है ब्रिंगराज कीडलाए हिबिसकर ये भी है अरे हाँ रैड अनियन तो हो ही भी सकता अरे वो भी है अलू है इंडी है तोरी है सब तो है इसमें पागल हो गई है क्या इसमें सब कुछ है बस तो इसे ट्राइकर ले ऐसी आपको भी प्रपलम है ना कढाखे की धंड में बाल कड़क, scalp dry तो बाल तो जड़ेंगे ही ना तो इसके लिए आपको एक्ते का Hair and Skin Luxury Premium Onion Hair Oil लेना है और उसे एक बाउल में निकालेना है according to your hair length और अपने finger tip की मादद से इन अपने पूरी scalp पे अच्छी से से apply कर दिजिए बाकी बचा जो oil है उसे आप अपनी hair length और अपनी hair tips में अच्छी से लगा दीजिए अब जैसे कि मैंने अपनी friend को पहले ही बता दिया कि ऐसी कौन सी चीज नहीं है इसमें जो बालों की problem को सौबना करे अब आपनी तील तो लगा लिया होगा अब मैं आपको बताती इस oil का double benefit पाने के लिए आपको क्या करना है आओ ज़रा देसी steamer लगाते हैं पहले आप टावल को roll करेंगे और जितना हो सके इसे twist कर देगे अब इसके बाद एक बाल्ती में hot water लो देखते जाओ करते जाओ टावल ने चोड़ने के बाद इसे अपने बालों पे wrap कर लो है ना एक दब मस्त देशी steamer अब टावल हो गया है हमारा धंडा तो इस प्रोसेस को आप एक से दो बार फिर से कर लो स्टीमिंग से hair follicles open हो जाएगा और oil की सारी goodness आपके जड़ों में समाज जाएगी और इस oil की goodness ना double effect दे पाईगी अब oil के आदे या एक घंटे बाद हमें शैंपू करना है अब जड़े तो हमने strong बना ली अब बारी आती है हमारी hair length को smooth and shiny बना देगी शैंपू लगाने का दरिका जैसे मामीशा बताती हो एक बाउल में आप शैंपू लीजिए और उसे पानी से हलका सर डेलूट कर लीजिए उसके बाद अपने hair को upside down करके अपने बालो को थोड़ा सा गीला कीजिए और शैंपू लगाना start कर दीजिए अब कहां आप इस कड़ाके की ठंड में फ्यास चीलोगे आमला काटोगे इस शैंपू में अब भी से मुझे इन सारी चीज होगी खुश्बू आ रही है इस विंटर का में क्या करूँ चीजों से लेकर हमें इंसान और मेरी पलकों को भी चिपका दिया तो उठाओ अपना टेलकम पाउडर और उसे clean mascara wand में लगाओ और अपने पलकों पे अच्छिस उसकी coating लगा दो इससे क्योंग आपके पलके अलग हो जाएगी और mascara आपकर चिपके गानी बालों के साथ साथ अगर eyebrow और eyelashes में ग्रोध हो जाए सोने पर सुहागा हो जाता है ना तो इस clean wand में active hair oil को लो अपने mascara को फेका मत करो, wand बहुत काम आता है और उसके बाद इसे आप अपनी eyebrows और अपने eyelashes पे अच्छी से coating लगा दो तीन-चार बार लगा दे ना ताकि oil की जो coating है ना वो अच्छे से आपकी hair growth कर दे और हाँ इसे रात को लगा के सोचाना तभी ये बढ़ी आसर करेगी Hi mom Oh my god अच्छे बाई बचेश तो और कट्वा के आगली Stop, stop, stop Stop, stop My momi पाल दे रहाँ के ये क्या हो तो My momi to fagla गई But maa पको बताओ मेर अपने बाद चोटे कैसे की है सबसे पहले लगाया मैंने Heavens और उसके बाद मैंने अपने बालो को ना एक rubber band की मतद से सिक्योर कर लिया उसके end पे जाके जादा बाल आपको सिक्योर ने करना है इसके बाद heaven में बालो के end को मैंने अटका लिया और देखा ना मेरे बाल बिना काटे छोटे हो गए Winter में static charge तो नॉर्मल है खासकर woolen cap के साथ यह देखो मेरे साथ हुआ क्या था क्या हुआ तुम लोग हस क्यों रहे हो अपने बाल देख कैसे लग रहे है ऐसा लग रहे है करेंट लग गया तेरे बालो में मेरे बाल खराब हो गए तो इस DIY को पता है मैंने कैसे बना है इसके लिए आपको ना एक spray bottle में थोड़ा सा पानी लेना है और इसमें डाले कुछ active oil के drops जस शेक इंड श्प्रे इट इस bottle को अपने साथ हमेशा लेके घूमो static charges कहीं भी हो कैसे भी हो आप इससे चिटक्यों में साथ कर दोगे मस्त लगे ना यह हैक्स सच बताऊं तो मेरा ना बॉटल वाला है सबसे जादा फेवरिट है मन कहा रहा था कि बॉटल लेके सबके बाल रोल कर डालू अब मुझे पता है कि मैं आपको कोई होम रेमेडी या फिर हैरमास पता दू तो आपने लगा है नहीं इवन मैं खुट भी ना लगाओ इतनी ठंड जो है तो इसलिए मैं यह हैक्स लेकर आई हूँ ताकि आप इजी पीजी हैक्स को अपनी लाइफ में फॉलो कर सको और आपके जो बाल है ना इकदाँ मेरी तरफ बढ़िया बन जाए भै मुझे तो मेरे छोटी सिफालना बहुत जादा पसंद है लेकिन अगर आपको अपने बाल घने लंबे मजबू चाहिए ना तो यह सारे हैक्स करड़ा दो अरे कहां जा रहे हूँ जल्दी से वीडियो को लाइक को शेय कर दो और मैं देख रही हूँ